सो हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो हम लोग देखेंगे synonyms जो कि हम लोगों ने ओ तक देख लिए थे, लेकिन ओ के अभी कुछ बचे थे, तो पहले उनको देख लेते हैं और उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं पी से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, एक बात और बोलनी थी आप लोगों को कि जीएस का मैंने फिज़िक्स से मैंने साइंस चालू कर दिया, मैंने जो दूसरा Channel है उस पर, ठीक है। अब डेली आपको मैंने क्वेश्चंस देना चालू कर दिए फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो के साथ ही साथ हिस्ट्री और ज्योग्राफी के भी आज से मिलने लगेंगे। तो मेक श्योर आपने अभी तक उस Channel को विजिट नहीं किया तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको चेकआउट कीजिए। कमेंट सेक्शन में मैं लिंक डाल दूंगा। तो इसी वजह से मैंने आपको बताना था कि आज से कोर्सेज चालू हो रहे हैं और एक वीडियो आ भी गई उसमें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है ऑकर। पहला वर्ड है ऑकर। ऑकर का मतलब होता है कोई चीज़ घटित होना, इंग्लिश में हैपन, ठीक है। फिर अगला है कि ऑकरेंस। ऑकरेंस का मतलब होता है घटना या फिर कोई इवेंट, ठीक है। स्पेलिंग आप चेक करते रहिए, जैसे कि O double C U R A N C E है। इसी वजह से मैंने आप लोगों को लिखने के लिए बोला था ताकि लिखने में आपको स्पेलिंग भी याद रहेगी और साथ ही साथ मीनिंग भी। अगला देखिए ऑड। ऑड का मतलब होता है विलक्षण, यानी कि स्ट्रेंज, कोई अलग चीज़ होना, ठीक है। आपने सुना होगा कि it looks so odd, यानी कि कितना अजीब लग रहा है, तो स्ट्रेंज या फिर विलक्षण इसको इंग्लिश इंग्लिश में बोल सकते हो आप। फिर है offering, O double F E R I N G. तो ऑफरिंग का मतलब है भेंट या फिर प्रेजेंट, ठीक है, गिफ्ट आप बोल सकते हो। फिर है ऑप्शन। ऑप्शन का मतलब होता है कोई चॉइस होना, पसंद, ठीक है। ऑप्शन का मतलब आपके पास कई चॉइसेस हैं, आप उसमें से कोई चूज़ कर सकते हो एक को, इसको बोलते हैं ऑप्शन। फिर है overcome, O V E R C O M E. Overcome का मतलब है किसी से आगे बढ़ना, किसी को हरा देना या फिर डिफीट, ठीक है। ओवरकम मतलब किसी से आगे निकल जाना। जैसे कि आपने सुना होगा you have to overcome your difficulties, यानी तुमको अपनी डिफ़िकल्टीज़ को, मुश्किलों से आगे निकलना होगा, उनको हराना होगा, ठीक है। फिर अगला देखिए ओवरहेड। ओवरहेड का मतलब है अतिरिक्त, यानी कि एक्स्ट्रा, ठीक है। फिर अगला वर्ड है ओवर रॉट। ओवर रॉट का मतलब है थका हुआ, यानी कि टायर्ड, ठीक है। और ये ओ तक हो गए थे, अब चालू करते हैं पी से, ठीक है। पी से पहला वर्ड है pageant, P A G E A N T. Pageant का मतलब होता है जुलूस, यानी प्रोसेशन। प्रोसेशन की स्पेलिंग भी आप चेक कर लीजिए, P R O C E double S I O N. तो पेजेंट का मतलब होता है जुलूस, यानी कि ए अ ग्रुप ऑफ पीपल, एक ग्रुप, किसी आ, किसी भी लोगों का कोई ग्रुप हो, होता है, जुलूस होता है, तो उसको बोलते हैं पेजेंट। फिर है पैलेटेबल। पैलेटेबल का मतलब होता है स्वादिष्ट, यानी कि टेस्टी।
फिर है पेपर, पेपर मतलब दस्तावेज, अखबार, डॉक्यूमेंट्स। फिर अगला पैरामाउंट, पैरामाउंट का मतलब होता है सर्वोच्च, यानी कि हाईएस्ट, जैसे कि इसमें वर्ड ही लगा है माउंट, ठीक है, तो माउंट का मतलब हाईएस्ट, सर्वोच्च। फिर है पैशन, पैशन का मतलब होता है मनोभाव, इमोशन, यानी कि किसी काम को करने के लिए कोई जज्बा आप बोल सकते हो, ठीक है, पैशन। फिर अगला है पास टाइम, पास टाइम का मतलब है मनोरंजन, एंटरटेनमेंट। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, फ्री टाइम, ठीक है, फ्री टाइम में आप क्या करते हो, मनोरंजन करते हो, एंटरटेनमेंट करते हो, तो उसी से आप याद रख सकते हो पास टाइम मतलब फ्री टाइम। फिर अगला है पैटर्न, यानी कि P A double T E R N. Pattern का मतलब होता है कोई नमूना, यानी कि कोई पर्टिकुलर कोई चीज़ किसी पर्टिकुलर ऑर्डर में होना, उसको बोलते हैं पैटर्न, इंग्लिश में मॉडल। फिर अगला पेक्यूलियर, यानी P E C U R L I A R, peculiar का मतलब होता है विशिष्ट, यानी कि स्पेशल, बहुत ही कोई ख़ास चीज़ होना, ख़ास तरह से होना, उसको बोलते हैं पेक्यूलियर। फिर है पेरेनियल, स्पेलिंग देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, क्यों इंपॉर्टेंट है बताता हूँ। P E R E double N I A L, perennial का मतलब आपने ये सुना होगा ज्योग्राफी में, पेरेनियल रिवर्स, यानी कि चिरस्थायी, एवर लास्टिंग, यानी कि पेरेनियल रिवर्स जैसे कि बहुत पहले से, मतलब इनका कोई ऐसा ओरिजिन नहीं है, ये बहुत पहले से बहती चली आ रही है और उनका कोई ओरिजिन नहीं है, उनको बोलते हैं पेरेनियल, एवर लास्टिंग। फिर है परफेक्ट, परफेक्ट है मतलब होता है निपुण, स्किल्ड, किसी आपने सुना हो किसी काम में बिल्कुल परफेक्ट होना, स्किल्ड होना, निपुण होना। फिर अगला है परफ्यूम मतलब फ्रेगरेंस, सुगंध। फिर अगला है पर्सिक्यूट, पर्सिक्यूट का मतलब है किसी को हैरस करना, नहीं सताना, किसी को पीड़ा देना, उसको बोलते हैं पर्सिक्यूट। स्पेलिंग चेक कर लीजिए, P E R S E C U T E. फिर अगला है परसीव, परसीव का मतलब है ध्यान से, ये तो मैं नहीं कहूँगा ध्यान से पढ़ना, परसीव का मतलब होता है किसी चीज़ को कैरी ऑन करना। आपने सुना होगा टू परसीव योर ड्रीम्स, अब ये थोड़ी ना है कि टू रीड योर ड्रीम्स, ये ध्यान से पढ़ो अपने ड्रीम्स को, ऐसा तो नहीं है। परसीव का मतलब होता है कि आप कैरी ऑन करो अपने ड्रीम्स को, कैरी ऑन, ठीक है, परसीव जो भी आप चाहते हो उस चीज़ को करना। फिर है पिक, पिक का मतलब है चुनना, ठीक है, या फिर टू चूज़, प्लक नहीं कहूँगा, प्लक तो तोड़ना हो जाएगा, पिक यही होगा चुनना, ठीक है। फिर अगला है pert, P E R T, pert का मतलब है भ्रष्ट, इम्पर्टिनेंट, स्पेलिंग देख लीजिए, I M P E R T I N E N T, तो पर्ट का मतलब भ्रष्ट, इम्पर्टिनेंट या फिर करप्ट। फिर अगला है पायरेट, पायरेट मतलब होता है समुद्री डाकू। आपने सुना होगा पायरेट्स बहुत, जैसे कि पायरेट्स ऑफ अरेबिया है ना, यहाँ पे जो जैसे कि ये इंडिया है, ठीक है, तो यहाँ पर अरब अरब देश पड़ते हैं और यहाँ पर बहुत ऐसे पायरेट्स पाए जाते हैं, समुद्री डाकू पाए जाते हैं। तो आपने सुना भी होगा अरब पायरेट्स। तो पायरेट्स का मतलब होता है सी रॉबर, यानी कि समुद्री डाकू। फिर अगला है प्लेंटिव, प्लेंटिव का मतलब है, स्पेलिंग देख लीजिए, P L A I N T I V E, plaintive का मतलब है दुखपूर्ण, यानी कि सैड या फिर सॉरोफुल।
प्लेंटिव मतलब दुख। फिर अगला plight, P L I G H T, plight का मतलब है दिशा, ठीक है, यानी कि कंडीशन, दिशा नहीं बल्कि दशा बोलूँगा इसमें इसको मैं, ठीक है। प्लाइट का मतलब हो जाएगा कंडीशन यानी कि दशा। फिर अगला वर्ड है polite, P O L I T, polite का मतलब आप जानते हो कि विनम्र यानी कि कर्टियस, शिष्ट, बहुत ही दयालु, विनम्र, courteous, C O R C O U R T E O U S, courteous. फिर है प्रेज, प्रेज का मतलब होता है किसी की प्रशंसा करना, टू एडमायर समवन यानी कि किसी की तारीफ़ करना। फिर अगला potent, P O T E N T, potent का मतलब होता है शक्तिशाली यानी कि पावरफुल, ठीक है, पोटेंट का मतलब पावरफुल। फिर अगला है प्रिटेंड, प्रिटेंड का मतलब होता है बहाना करना यानी कि दिखावा करना आप बोल सकते हो, इंग्लिश में feign, F E I G N, ठीक है, स्पेलिंग रट लीजिए इसको। प्रिटेंड का मतलब होता है दिखावा करना है फिर बहाना करना। प्रोडिगल, प्रोडिगल का मतलब होता है खर्चीला, वेस्टफुल। फिर अगला प्रोफेशन, प्रोफेशन का मतलब होता है ऑक्यूपेशन यानी कि पेशा, प्रोफेशन। अगला प्रोवोक, प्रोवोक का मतलब होता है भड़काना, किसी चीज़ को उकसाना, इरिटेट या फिर आ, उकसाना, जैसे कि आपने इंग्लिश उसमें केमिस्ट्री में सुना होगा इस चीज़ को, provoke, to provoke the reaction यानी कि रिएक्शन को प्रोवोक करना, कोई रिएक्शन हमारे इसमें कैटलिस्ट डाल के उसको रिएक्शन को प्रोवोक करना, तो उसको इंग्लिश में बोलते हैं इरिटेट। फिर है pygmy, P Y G M Y, pygmy का मतलब होता है बौना या फिर डोआफ, ठीक है। अगला है क्वेक, क्वेक का मतलब होता है हिलाना या फिर डुलाना यानी कि शेक। क्वेक का मतलब जैसे कि आपने सुना होगा अर्थ क्वेक यानी कि अर्थ का हिलना, उसको क्या बोलते हैं, अर्थ क्वेक। तो उसमें अर्थ और क्वेक यानी कि अर्थ का हिलना, मतलब क्वेक का मतलब क्या हुआ, हिलना यानी कि शेक करना। फिर अगला है क्वैश, क्वैश का मतलब होता है कुचलना। अब नाम, नाम से ही बोलकर वो फीलिंग आ रही, क्वैश, क्वैश का मतलब होता है कुचलना यानी कि क्रश, वो क्रश नहीं, वो ये क्रश है मतलब कुचलना, ठीक है। Queer, Q U double E R, queer का मतलब होता है विचित्र यानी कि स्ट्रेंज। फिर अगला है word query, Q U E R Y, query का मतलब होता है प्रश्न, क्वेश्चन। फिर है क्वेस्ट, क्वेस्ट का मतलब होता है सर्च यानी कि खोज, तलाश, ठीक है। आपने सुना होगा कि he had gone to America for his for his for the quest, quest of his son. तो क्वेस्ट का मतलब होता है सर्च, किसी को ढूंढना, किसी की तलाश करना, खोज करना। फिर अगला है word quiet, Q U I E T, quiet का मतलब होता है शांत, काम, ठीक है। क्विज, क्विज का मतलब होता है प्रश्न या फिर प्रश्न करना, और इंग्लिश में इसको बोलते हैं क्वेश्चन या फिर टू क्वेश्चन। इंग्लिश अगला वर्ड है Q U O T H, Q U O T H, इसको बोलेंगे कोथ। कोथ का मतलब होता है कहा यानी कि सेड।
फिर अगला वर्ड है आर से अब चालू है, पहला वर्ड है रेज। रेज का मतलब होता है क्रोध, एंगर या फिर फ्यूरी, ठीक है, रेज का मतलब हो जाएगा क्रोध। फिर अगला वर्ड है रेडिकल। रेडिकल का मतलब है पूर्ण रूपेण, यानी कि थ्रू। अगला वर्ड है रेमेंट, स्पेलिंग देख लीजिए R A I M E N T. Raiment का मतलब होता है कि वस्त्र। आपने सुना होगा रेमंड, सुना ना, रेमंड कंपनी होती है तो क्या होता है, क्लोथिंग की कंपनी है ना, तो उसी से आप याद रख सकते हो रेमेंट मतलब क्लोथिंग यानी कि वस्त्र। फिर अगला वर्ड है रैनसैक। रैनसैक का मतलब है लूटना, क्या है, लूटना, प्लंडर। अगला वर्ड रैपिड। रैपिड का मतलब होता है बहुत तेज़, इंग्लिश में क्विक। और अगला वर्ड है, आखिरी वर्ड है रेयर। रेयर का मतलब होता है असाधारण यानी कि अनकॉमन। स्पेलिंग देख लीजिए U N C O double M O N. Rare का मतलब होता है असाधारण, असाधारण यानी कि बहुत जो चीज़ कम पाई जाती है उसको बोलते हैं रेयर। तो ये थे आज के हम लोग के synonyms. उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेक श्योर आप दूसरा Channel जिसके बारे में आपको बोला उसको चेकआउट कीजिए, क्योंकि इसमें मैंने कोर्सेज चालू कर दिए हैं और पूरे सबके क्वेश्चंस मैं मैंने करवाना चालू कर दिए। पर्टिकुलरली अभी मैं सिर्फ क्वेश्चंस वैसे करवा रहा था जैसे पच्चीस ओवरऑल ले ली, उसी में सबके साइंस के, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के सबके हो जाते थे। लेकिन अब मैंने पर्टिकुलरली इंडिविजुअली हर सब्जेक्ट का, हर जो हर सब्जेक्ट का, हर चैप्टर का मैंने क्वेश्चंस लेना चालू कर दिया। तो मेक श्योर लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करके Channel को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को हो सके तो शेयर कर देना, और कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। धन्यवाद।